लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें करें बला कि अपडिन को सब्सक्राइब करवड़ा-चैनल्स को रीच gathering सु like कर दो कर दो खप मलुट कर दो नहांज कर दोatu कि ठेसं डिस कि ऐसफ दो जो नपत है भार crack बार ठार नाल कि इस पॉल हुआ हुआसरा नाल कम समक्रों का प्रीघющा है दॉल है और मायाओ थे सब साँ मायओं नार्चे-स Osaka है और चुछ कह ईचितननो रचा भी प्वांप ठाइब भाइब साथ टूर ठाइब से नहीं ए टूर देखिए । इसमें हसने की क्या बात है हसने रोने भी किस का बस है बाबु जी हसने वाली बात हो तो हसी आई जाती है बहुत प्यासे लगते हो देखने में तो पढ़े लिखे लगते हो लेकि लिखना भी नहीं जानते कि पानी पानी में फर्क होता है शहरी हो ना क्या मतलब मतलब यह तो यह पीने का पानी नहीं है गंदा है यहां आओ यह लो यह हमारे गाउं के सब से मीठी कुए का पानी है को कि भाइब Onda कि अब बहुत मीठाय यह गंड़े के आसपास वाले कुएका होगा वैसे तुम यहां की रहने वाली हो तो प्रीज़र वही है हाँ क्यों नहीं हम तो यहां के चप्सक्रॉटफव सब बबूजी नं करते हुछ एक प्यास मुझा दी तुमने आप तो हम देखा व एक भग्य हुए मुसाफिर को साफ़ल को रास्ता वी डिखादा मला दॉत बता ही लेकिन यह तो पता चले कि तुम जाना कहा है किशिंगर तब तो तुम सच्पुश रास्ता भटक गए हो लेकिन तुम्हारी खल्ती नहीं है। किशन गड़ जाने वाले अक्सर रास्ता भटक जाते हैं। लेकिन तुम्हारी किसमत अच्छी है जो हम तुमको मिल गए। आओ, हम रास्ता दिखाते हैं। देखो, यहां से सीधे, बिल्कुल सीधे, 20-25 कदम जाने पर, काइने हाथ की तरफ मुड़ जाना, 10-12 कदम जाने पर, एक जामुन का पेड मिलेगा, फिर बाए, वहाँ थोड़ी धलान पड़ेगी, फोतरने के बाद, बिल्कुल सीधे चले जाना, पस, आगया किशिंगर, सम समझ गया, समझ गया, बिल्कुल सीधे रास्ता है, धन्यवाद पानी के लिए, और यह सीधे रास्ते के लिए भी, नमस्ते, नमस्ते, बिल्कुल सीधे रास्ता है, झाल झाल कर दो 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 तेरी मेरी पीत है जनम पुरन, तेरी बिन दुर स्विय पीन कहन काहाई मखर ताना मेरी और है कोई आसा नहीं मेरी यार भुलाना जाघर जावी जागई माना मझे भूला न भूला तुझे दिल ये दिवाना जागई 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 माना स्क τι ऐहता है दूरियों ही रहते जमन शक्पा चलाएगा चेन तुझे आएगा न चेन तुझे आएगा दूरियों ही रहते जमन शक्पा चलाएगा चेन तुझे आएगा न चेन तुझे आएगा धर के आसमान को पहली दिल की तास है तुझको धूंड लाओं भी फिर भी दिल आच है नहीं बदले ये दिल बदले चाहे जमाना चाहा जातार जाबे जाबे माना तुझे बोला लड़ा तुझे दिल ये दियान चाहा जा जा दे जा दे जा गई माना जा जा दे जा दे जा दे जा गई माना झाल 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 बाबा, बाबा मेरा शंकर आ गया, आ गया मेरा शंकर मुझे भगवान पर धरोसा है, उसे आना ही था लेकिन बाबा, उसने मुझे पैचाना नहीं परेशान मत हो बेटी, जब तुम्हारा सच्चा प्यार उसे खीच कर यहां ले आया है तो वो तुम्हें पहचान भी लेगा और उसे तुम्हारे पिछले जन का प्यार भी याद आजाएगा अब सच कहरें बाबा, उसे सब कुछ याद आजाएगा, मुझे पहचान लेगा ना? हाँ, हाँ, बेटी, वो तुम्हें अवश्य पहचानेगा जब तुम्हें अपने पिछले जन का प्यार याद है, तो भला वो कैसे बुला सकता है हाँ, बाबा, मुझे सब कुछ याद है, सब वो दिन भी, चबरानी मा के बुलाने पर, वो पहली बार हवेली में आया था ली जी, आगे ही आपकी मंजिर, अब मेरा काम खत्म है, मैं चलता हूँ कर अपकी मंजिर सकता है कर अपकी मेरा काम सकता है वो परो कर दो कर दो कर दो सकता है कर दो मैं कर दो क्रुट लुट। यह सब क्या है इम्तिहान तुम्हारे बाजुओं का मैं देखना चाहती थी कि आज भी तुम्हारे बाजुओं में उद्दम है यह नहीं गोगा आज से हमारे खास महमान है इन्हें इज़त से अंदर ले आओ आईए आईए अब आई है और एक यह देवांजी यहां के सबसे आज़ी हमारा सारा कारोबार यही तंभलते हैं और यह रूपा और अमेश हमारी बड़ी बेहन के बच्चे यह यहां हमारे साथ हैं कि और यह मुष्य जी है इंजलिय सैंट जो करते हैं कि एक इन काम काश्व मत की जबन है यह नहीं समझाए और यह कैसा जेश लोगत हुआ सबनेंरी की प्रवाय जिम्हें ही के लुगकरा हो रससें से UM प्राणी मां, बहुत खुशी हुए इनसे मिलका, लेकिन आपने इनके बारों कुछ भी इनका नाम शंकर है, ये शहर में रहते हैं, मैंने आप सब को इस बाक इसलिये तक्लीफ दी, क्योंकि भूखाथ बात है, जो आप सब को बताना जरूरी समझती हूं, मैंने सीमय बेटी की शादी शंकर के साथ करने का फैसला कर लिया राहिए, रानी मांची कौन हो तुम, पोपटलाल यानि के पोपटलाल फ्रॉग वाला लेकिन किस मंध से कौपटलाल ऐसे बुरे वक्त में अचानक एक शुब समाचार हाथ वे आया कि मेरे मामा जी शिरी जुर्मट दास उदास आपके या मुंची है उनको ढूंटे ढूंटे दातर की धोगरे खाते है यह पॉपट आपकी चोगट पर आगया रहने मा तो पॉपट लाज तू मामा जी मामा जी मेरे मामा जी मामा जी मेरे मामा जी मामा जी मेरे मामा जी मामा जी मामा जी मामा जी मामा जी आपके तू यहां और दाता का मुंची जी यहादी कौन है यह मेरा भंजा है रानिमा बहुत बर्सूं के बात मिला है आप इसकी किसी बात का बुरा मत मानना यह बेचारा किसमत का मारा है अभी कुछ दिन पहले इस बेचारे का बड़ा भाई जिसको यह बहुत चाता था स्वरक्तिधार गया बगवान को प्यारा हो गया दानिमा उस दिन के बाद इसका दिल और दिमाग इसके काबू में नहीं रहा जब मैंने सुना तो मुझसे रहा नहीं गया मैंने इस बेचारे को संदेशा भेजा कि बेटा मेरे पास आजा यहां वो हवा बदलेगी तो शायद इसका दिल और दिमाग भी बदल जाए अब किया हो इसे कुछ दिनों के लिए मैं अपने पास रख लू ठीक है मुझसी जी आप जितने दिन चाहें इन अपने साथ रख सकती हैं दानिमा यह अभी सफर से आए हो ठके होगे गोगा जी दानिमा मगर मुझे बात करेंगे अभी जाके आराम करो इननके कमरें तक पहुंचा दो जा चलिए ठीक है तागल हो गया दिमाग खराब हो गया इसका शादी करेगी हां पताने किस लफंगे को पकड़ लाइए लेकिन मेरे दिमाग में यह चक्का समझ नहीं आ रहा है यह सब हमें बहार निकलने की तरकीबे हैं लेकिन मैंने भी कच्छी गुलिया नहीं खेली अपना हक ले बिना निकलना तो दूर खिलुंगी भी नहीं आसे लेकिन हमें करना क्या है हमें क्या करना है करने वाले तो यहां और बहुत बैखे हैं हम तो सिर्फ तमाशा देखेंगे मैं जानती हूं तुम क्या कहना चाती हूं लेकिन मैं जो कुछ कर रही हूं सोच समझ कर रही हूं क्या सोच समझ करकर रही है, किसा आदमी कुछ जानती तक रही, जिस मैंने पहले देखा नहीं, कौन है, कहां से आया है, क्या करता है, मुझे कुछ नहीं मालूम, एक ऐसे अजनभी किसाथ आपने मेरी शादी तैय कर दी, ना मुझसे पूछा, ना मेरी सला दी, शादी की सिर्फ बात की है, शादी तो नहीं की, और सब के सामने इसलिए की, क्योंकि ये बात पहलाना वहुत जरूरी है, तुम तो जानती हो, कि हमारे उपर किसी वख भी मुसीबत आ सकती है, और मुझे पूरा भरोसा है, कि ये लड़का हमें उस मुसीबत से बचा सकता है, यह यह अकेला आपमी बचाएगा हमें हाँ यह अकेला तो मैं जानती हैं मैं जानती हैं अच्छी तरह जानती हैं यह बाद मैं शेहर से वापिस लोट रही थी यह एक हाँ जाँ बच्य आ cena row, फिरियने बाु चीरे पिरांती हुई है औरेम मैं आफकश चीरे फिरी अール हैक जाँ जाँ मैं जाहँ हैं जाँ बार उ्सक्टू वी खवएब ए्च्दि 살 मैं एड्फ, बार अर बारेम। आख जो डख झार झाराउ। कर दोट सुचाल नभाई आपका ठाव जड़िए एक डावता नपका बादान। लाग वाग पराख पाट बाट रोड़ याग यफ बाट ये ये टूब बाट कि अर दिदी है ये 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 भाट बब वाट बड़िए जैदू लेगे आ फब बड़ बाट वे बाट जग अदिएू यह लीजी है बेटा, तुम्हें एन वक्त पर आकर जो हमारी मदद की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है इसमें से जितना भी चाहो, ले सकते हो तुम जिये मत समझना, क्या हम तुम्हारे ऐसान की क्यमा चुका रहे हैं अहसान किस बात का, यह तो मेरा इनसानी फर्ज था, हर फर्ज की कोई कीमत नहीं होती तहने दीज़े इस इलाखे के रहने वाले हो, जी नहीं तुम यहाँ, अकले वीड़ाने में क्या करेंगी जानकर, बस ही समझ लीजी कि इस दुनिया में मेरा कोई नहीं अगर ऐसी बात है तो तुम हमारे साथ चलो, हमें तुम जैसे इमानदार और बहदर आदमी की ज़रूरत है उस वक्त तो उसने आने से इंकार कर दिया था और आज उसकी मजबूरी उसे यहां खीच लाई है बस यूँ समझ देते, इस वक्त उसे हमारी और हमें उसकी जरूरत है जाओ, बहुत राद हो गई, जाकि सूजाओ उच्वे भरोसा रखो जाओ, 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 जाओ झाल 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 प्रप्रो प्रों प्राउिध प्राई भीघ्ट प्रॉंग कई च्राई प्रॉंग यह तो शुरूबात है Kis बात के शुरूबात कैसी शुरूबात कौन था यह अदमी बुजह नहीं मालू आपके हवेली में क्या हो रहा है या आपको नहीं मालूम तो और किसे मालूम होगा यह हवेली है यह पागल खाना आते ही आपनेमुझ मेरे मुझ पर एक पहलवान से हम आपके कहने पर मैं यह चलाया, इसका मतलब यह तो नहीं कि- अबर तुम चाहो तो जा सकते, यह मुझे मालूम है, तुम जाओगे नहीं हाँ, मैं तुम्हारे बारे में सब चाहूँ तुम्हें पुलीस से बचने के लिए, तख चुपाने के लिए एक जगह चाहिए और मुझे तुम्हारे जैसा एक बहादूर आदमी एक बात समझ में नहीं हुआ मेरे बारे में इतना कुछ जानने के बाबजू आप मुझसे क्या चाहते है यह चाहते है हमने एक बार पहले दी, तीमा की जड़ी ते की दी मेरा तक कुछ खत्म हो गया शीमा के पिता जी की जान बचाने की कोशिश में बेचारे दिवान जी की दोनों टांगें हमेशा के लिए बेकार हो गई उस दिन से लेकर आज तक पूरी हवेली में उस डाकू का खौफ चाया हुआ है लेकिन उस सीमा से क्यों शादी करना चाहता है दौलत के लिए इस हवेली के लिए क्योंकि बचियात के मुताबक यह सब सीमा को मिलने वाला है उसके अठारे जन दिन पर उसी दिन सीमा को उठाकर ले जाने की धपकी भी है उसमें अब तो तुम्हें पता चल गया कि तुम्हें क्यों बुलाया है उससे पहली बार मिलने के बाद हमें लगा कि तुम ही हमें इस मुसीबत से बचा सकते हो अब आपके तुम्हारी मरसी आप बेविकर रही है रानिमा जो भरोस आपने मुझ पर किया है उससे मैं तुपने नहीं दूँगा लेकिन वह कौन है कहर सिंग जरा देखो इसे देखो यह हमारा आदमी है हमारा सरदार कहर सिंग का आदमी मार खाक्याया है मारे क्या आए हावेली से और जैजिस है कि हेल सिंग के नाप से का उपती है खातार चोफ क्रण कुद्दे वह मूँ से अमारा नाम लिए कराम जादे तुझे वह वाद किस काम क्लिए रखा था है प्रवेली में नजर रखने के लिए तुझ से किसे का इसी नहीं सर्दार किसी नहीं लेकिन जब मैंने देगा वेली में एक नया आदमी आया है तो इसलिए प्रवेली में आदमी आदमी इसलिए मैं जोचा है तुझ सोचा अगर क्यों तो इसलिए जिंदार अगर तू तुझ सोचा और सोचने से पहले यह नहीं सोचा कि तेरे सोचने का अजब जाओगा सर्दार सर्दार मुझे जबाप कर दो मुझे हो साथ्य होगया सुने गुलती की यह सिरफ दू जानता है और कहर सिंह किसी को माफ नहीं करता यह सब जानते हैं यह Nash Laswar हो कम देतो मेरी नफवार की टिभिया फैसला कर दूए सिरा मिलजा देगा जाला सोचता है मुझे माप करता है आप सारी जिन्दे के कुछ नहीं सोचूंगा इश्दै अब ये नस्वार तुझे माप कर देतो कर दे मैं तो माप नहीं करता है कि अधिक आगई तो ठीक वरना कसम बंदूग की तो ठीक वरना कसम बंदूग की कि अधिक कि अधिक कि अधिक कि अधिक आगए अधिक देखें तुरे आप अधिक अधिक आपड़ मर गया एक मिनट पहले आजा तो बच चाथा बिचारा साड़े का दिमागी नहीं किसमत भी खराब थी नस्वारू ए नस्वारू जी सर्दार यह तो मर गया आपकी गोली से कोई बचायर सर्दार नस्वारू तो कजा है वह तो हूँ मगर क्यों सर्दार अबे उल्लू के असली बात तो रही गई न हम तो पूछ रहे हैं बूल गए क्या भेली में दोने हैं ह्थमिया है क्या है क्या है क्या है यह तो मर गया अब हम किससे पूछेएंगे डाव मतावत क्या है जिसमें चप्रियाम की ज़िएफने चुप घलकूर गलत पतो इस और न large या कई चुक जाएगी खैलत पना खैट था त्रामने नीचे तैखाने में पंतर रखा है वो साड़ा हवेली का वखादार कुट्टा इस नहीं है अज़ा जाएगा उठाएगा है अच्छा हुआ तुने हमें याद दिला दिया है कि इस बुड़ों को जान से नहीं मार रहा है इसका जिंदा रहना बहुत सरूरी है आग को इसी की लगाई हुई है ना पुझे की इसी के सामने सामने हमें लिजी म्युम साभ आपका घुड़ा तैयार है और अपने बहादूर पर यह पेड़ना पसंद करें ला क्यों नहीं जिसके बहुत जैसे साथी हो उसे किसी और की जरूरत है इसमें हसने की क्या बात है कुछ खास से नहीं बस यूही आपके बादूर का नाम सुनकर मुझे बच्पन के एक सैली आदा गई उसे कम दिखाई देता था मोटे मोटे ग्लास वाले चश्मे पहंती थी और उसका नाम था सुनेना अरे बुरा मत मानिये नामों के चक्तर में अक्सर ऐसा ही होता है तासवाले गाउं में एक भीकारी रहता है और उसका नाम भी अमीर चंद है अमीर चंद की अमेरी पर आपको शक हो सकता है लेकिन मुझे अपने बहादूर की बहादुरी पर बिलकूल शक नहीं यकिन नहीं आता है तो असमा के देख लिजे आपका शक भी दूरो जाएगा और ये नामों का हेड़ फेड भी खातम हो जाएगा ने ने ये बात नहीं है आपस य earliest ही खोड़ा थाइरा खाड़ा के लिब 5 खाड़ा ठांगा भी भी खीष ने के लेकड़ तो ठीक है अकर यहा के टीरे मेरे रास्ते एसके बश्किनी है सुना बहादूर अब तो दौस्त का सवाल है मेरे बहादर के छोटी सी फर्माइश है अगर आप रास्ते दिखाएंगी के यहां के तेरे मेरे रास्ते भी सीधे हो जाएंगी क्या ख्याल है आजमा कर देखें अब तो आजमाना ही पड़ेगा अरे रे क्या करें आप माज से नहीं जरा प्यार से कोश्चिश कीजिए मैं अपने बहादर को मारेंगी तो बुरा मान जाएगा बड़ें ने से थोड़ा सा अरियल बना दिया है अरिया नहीं मरीय को हो हुँ नजए का मेरी सब्सक्राइब है किसी दोवी को देदो कप्ड़ने के काम आजाएगा पेस एकप से यहरुकों जाखर थे क्या हाँ चालतो ह॥ ऐगने फagर यह पालतो हो सब कोदें आप अभि-च्ग कि बाद करुंट कर म万 मैं आप अभी-बी इसके डाणने की बात कर साइफ अगर हम चाहें थो यह जुलने क्या उड्ने लगे गाई उड Delah पलाफ जी आप घूड़ सुपने की आप विशॉक फरमाते हिं। अबाइब करती हैं। हाँ हाँ घूड़ सवारी क्या? कोई भी सवारी हो। आप अभी देखिये। जैसे इसकी नाजुक नाजुक कमर पर तो ये दोड़े क्या उड़ने लगेगा तब तो कमाल हो जाएगा अरे क्या कमाल हो जाएगा ये तो फिर भी कुछ कुछ घोड़े जैसा दिखता है मैंने तो गदों को भी खोड़ों तेज उड़ाया है अरे मेरी किसमत अच्छी है कि आप यहां आगे वरना इस गदेने तो इनके सामने मेरी नाखी कटवा दी थी एक गदा तो आपकी नाख बचाने ही पाया चलो तुछे को भी आखमा लेते हैं वालाट तो फिर देखें आदेखें आदेखें अभी देखें चल मेरे घोड़े आ आपकी आपकी अब तो संभाले ना समझ गया है अब क्या ख्याल आपका मेरे स्केटू कि वारे में लेकिन पहले तो यह अरे पहले वाले की बाद चोड़िये एक शरीफ आजमेंगा शरीफ घुड़ाई यह बड़ा समाज़ार है सभारी देखें बात करता है जाबस पादर लेकिन तो चौपट लाल कहा है चलो ठूबते हैं बैची अ ने पैदल ही ठीक है ठीक है चलिए जडाई आपकी बात का बुरा नहीं मना वरना बिचारा पोपिट लाल बेडा गर को तेरा बहादूर के बच्चे साले धोके बास देखने में कुछ और भागने में कुछ चाला उल्लू बनाता है खूबसूरर लड़की बैठे तो टुकी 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 और जब मैं बैठा तो आए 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 देख लूँगा मैं तेरे को देख लूँगा मेरी बद्दुआ तुझे अगले जनम में बनाएगी पौपड लाल और मैं बनूँगा बहादूर और फिर में तेरे को इसी तरह जंगल में लेकर जाओंगा और तेरी ऐसी हालत करूँगा बलके इससे भी बुरी हालत करूँगा अरे बहादूर मेरी तुए चद्दी फिर भी बच गई है तेरी तो यह बहनि बचेगी अहां है कुट्टू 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 कुट्ट tom करें कि ठीक करें आए... मैं और तू, तू और मैं, दो पंची दीवाने, हम प्रेमी मस्ताने, दुनिया से बेगाने, मैं और तू, तू और मैं, जलने वाले बला से जले, आजाने मन हम मुहबच करे, आजाने मन हम मुहबच करे, जलने वाले बला से जले, आजाने मन हम मुहबच करे, आजाने मन हम मुहबच करे, जलने वाले बला से जले, हो गई ऐसी तैसी ऐसे आये समाने हम खिलाये गाने और दुश्मन गाये गाने है मेरे दिल रुबाँ मेरे नस्जीक आए मेरे दिल रुबाँ मेरे नस्जीक आए तेरे लब जूम जूम मस्ती में जूम लूम मैं हूँ आशिक तेरा कोई कर लेका क्या मैं हूँ आशिक तेरा कोई कर लेका क्या जो जवा दिल मिले, कुछ नए घुल खिले, कुछ मुहावबत भी हो, कुछ शरारत भी हो, क्यों किसी से दुरे, जो है दिल में करे, प्यार की मस्तियों में बहे, जिल में बला से चले, उड़ना हमने सिखाया, और हमको लग्या उड़ाने, अरे हम खिलाए डाने, और कुछ मन जाए गाने, कुछ तुझ को मिला, इश्क मुझ को मिला, तुम है मेरे लिए, मैं मुझ तेरे लिए, सबसे मूँ मोड ले, मुझ से दिल जोड ले, तेरी बाही मीने, दिल को राही मिली, तेरी बाही मीने, दिल को राही मिली, उम्र भर हम युही खुश रहे, जले ना ये पला से चले पोपट लाग के धुको, ये दुनिया क्या चाने, अरे हम खिलाए दाने, और दुश्मन गाए दाने मैं और तू, तू और में, दो पल्ची दीवाने, हम प्रेमे मस्ताने दुनिया से बेगाने तो, जले मने पल्चा से चले आजाने मने हम महाबबच क्यारे, आजाने मने हम महाबच क्यारे मेरी नाक, मेरी नाक हम खिलाए दाने, दुश्मन गाए गाने नहीं चड़ूँगा हम खिलाए दाने, दुश्मन गाए गाने कोड़े दुश्मन गाए, इजाने हम गाते गाए जिसके तुम लोगों को तलाश है वो मैं ही हूँ लो पढ़ लो अपनी मोग का फर्मान आने वाले बली के बक्रे के नाम का है सिंग का फर्मान समाचार यह है के फर्मान पढ़ने के पांच मिनिट के अंदर यह वेली छोड़कर निकल जाओ अगर जान प्यारी है तो बढ़ना तुम्हारे इस जिसम के कम से कम 400 टुकड़े करके चील कवगों को खिला दिये जाएंगे तमजदार के इसकाफी है तुम्हारा कहर सिंग तुम्हारा सर्दार कहर से खामका परिशान हो रहा है मुझे पहले कहा होता तो मैं यह आता ही नहीं पांच मिनर क्या मैं तो दो मिनर में हवेली खाली करके भाग जाओंगा अभी मरना नहीं चाहता मुझे अपनी जान बहुत रही है खुम्हारा सर्फों खुम्हारा सर्फों जानी बढ़े की तुम्हारा अएव् जाना। पुट सुट सुट इज हैं पोत मोव अखज हैं प्राइब आफार ते आप रूम जा इस हैं जा इज हैं व्रोट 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 सबंहीं कि दर है वो डाकू कि दर आ जिसने पॉपेट लाल की ताकत को ललका रहा है हैं सिर्फ चार हाँ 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 हम दोस्ते थे कि कम से कम पच्चिसती जरूर होंगे यहां तो सिर्फ चार क्या कि दरसल बात यह कि जब तक 15-20 मेरे सामने ना हो तो मुझे जोश नहीं आता है अब आई गयो तो अरे मर रहे हुए को क्या मारना शेर कितना भी भूका क्यों ना हो ख्रास नहीं खाता है ना हां समझ गया शेर जी देखा शेर जी शेर जी हां जी आपके बस एक लिखने वाली मशीन थी ना थी क्या है तूदर देख एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा यह लिजे अब मेरा काम हो गया मैं चलता हूं अभी नहीं शेर जी सबसे मुश्किल काम तुम अबने कपड़े उतार आपने नहीं इन सब के कपड़े उतारेंगे अप थैसे उतारता हूं कैसे नहीं उतारूंगा लेकिन क्या है कि मैं धुम पाने ठ Llete सब्सक्राइब करिख आदमी कारा युद्ध गविटार्ण वह रखना अगा युद्ध आज ऊल्ड़ोंडाइब के हाथ टाड़ा उसके लुद्ध आगे लौटा आद ही हवेली में है तो बताओ जल्दी बताओ ज़ल्दी बताओ आधा पटाथां ते पुटाथां ऐसे शंकरा का फरमान दर्पुक कैर संग के नाम दर्फोक कैर सिंग अच्छा तेररे भीजे हूए पाल टो कुपतों का अंजाम तेरे सामने है तुन्हें अपनी मा का दूब पिया है तो अगली बार खुद आना आउंगा जरूरोंगा प्षर देखते हो कि हृवेली छोड कर मैं जाता या दुनिया छोड कर तू है वेले में सब कृष्षर है और हमेशा रहेगा समझ गया है शंकरा इस वह समझ गया तक समझ गया अच्छा लगा नस्वरू लोन्डे का जवाब अच्छा अब मज़ा आएगा टक्राने का बहुत मज़ा आएगा नस्वरू जी सर्दार वो कहवत क्या है जिसमें गीदर भागता है जब गीदर की मोद आती है तो शहर की तरफ भागता है गलत बेलकुल गलत जब गीदर की मात आती है तब वो शहर की तरफ नहीं कहर की तरफ फागता है कहर सिंग की तरफ क्लुल की तरफ भागता है कि तरफ मिदेus घुक तरफ प्रागतिक की तरफ सबक्सक्षग कोश्ता है तरफ लागता है तरफ तरफ क्लुल लगे स्टारी मेर लगान कि अ मलुप लगाई जो जैसे कि अ कि अ कैम है, दो खुब है! झाल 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 मने खला हुवा था कर अका हुआत not से हुआत yazु लुक चुआते है उपोला ए wrath अ मने खाला हुआत यहा हुआत अचलlio हुआत अपने अपाला собं उब mostly 6 हुआतो अखव़ तर हुआतो वा लुआतो हुआ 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 है पिता जी नालायक बेवकुफ अपने इंट पुंजियों के साथ तुझे अवेली पर हमला करने के लिए किस ने कहा था पिता जी मैंने सोचा क्या तूने सोचा तूने लेकिन सोचने के पहले पाई ये ने सोचा किसका अंजाम क्या हो सकता है तुमारी इन वेवकुफियों की वज़से हमारी सालों की मैनत पर पान भी सकता है एक लड़के ने जरा सा क्या उक्सा कि तू मेरी इजानत के बगर पहुंच गया अगर हमेली में किसी को भी जरा सी विजबात की धनक मिल गई कि कह सिंग दीवान को कम सिंग का लड़का है तो रोमत रोमत बेटा रोमत लेकिन देख एक बात याद रखना मुझे पूछे बिना उस हविली में दोबारा कदम नहीं रखना रखना बड़की रे उस लॉंडे की बात बेटा उसको तो मै देख लूंगा साब भी मरेगा और लाथी भी नहीं टूठेगी समझ गया बापू बिल्कुल समझ गया है बापकू अब तो माफ कर दे ठीक है ठीक है बेटा ठीक देख बेटा मैं जो भी कुछ कर रहा हूं तेरे लिए तो कर रहा हूं मेरा क्या है मुझे तो जितनी दुनिया देखनी थी देख ली मेरा तो एक ये सपना है कि तू एक दिल इस हवेली पर कर रहे हैं कि अधार जोड़ से तो नहीं लगी ना भाई साथ खबरदार जो अपनी कंदी समान से मुझे भाई का ये क्या कह रहे हैं सगर भाई को मैं नहीं कोंगा तो किसे कहूंगा आखिर खून का रिष्टा है और वैसे भी आपको मैं दिवान साथ तो कह नहीं सकता है क्योंकि आप ही के आशिरवात से लोग मुझे दिवान साथ कहने लगे हैं नकली दिवान बनकर तू लोगों को दोखा दे सकता है मगर भगवान को नहीं एक दिन तुझे अपने करमों तो उसमें क्या है वो तो सबको भुगतना पड़ता जैसे कि आप भुगतर है अगर आपने हमारी बात मान ली होती तो नहीं आपके टांगे जाते और नहीं आरा कोई दिन देखना पड़ता मुझे अपने टांगों के जाने का कोई दुख नहीं है अफसर तो सिर्फ इस बात का है कि मैं मर क्यों नहीं गया है तुम्हारी जैसी मनहुद सुलते देखने के लिए मैं आज तक जिन्दा क्यों हूं जिन्दा रखा है वाई साथ इसलिए जिन्दा है अंगल आपको कैसे मा मैं मैं नहीं भूला हूं और भूलूंगा भी मैं मुझे अच्छी तरह याद है वो दिन से मा के शादी और इस लालाइक के साथ यह बात करने के तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हिम्मत हुई कहां बाई साथ हिम्मत पैदा की है क्योंकि आजकल पिससे जैबेखाली हो गई है और मैंने इसी कौन सी गलत बात काई दी आखिर रानी जी को भी सीमा के शादी किसी ने किसी के साथ तो करनी है और शादी के लिए ज़रूरी होता है लड़का जो आपके आशिरवात से अपने गर में ही है और बाई तुम्हारी अगर मेरा बेटा है तो आपका पतिजा भी आप कहा है आप बड़े भाई जो है लेकिन एक बात धरा थंडे दिमाग पर सोचें आप तो अच्छी तरह जानते हैं कि सीमा की शादी जिसे भी होगी वो सारी जायदात का मालिक होगा करोड करोड वाहिसा शुख शब्रक करकों एक इस रैर। करसे भीमादाटनी ही कॐसं लेकले कि का सपाय विल उर्व नीकली है। इज़त कमाई है मैंने तो और इज़त कमाई है ना रानी जी के नौकर नहीं रिष्कदार हो जाई है इज़त और भी बढ़ जाएगी जानते हैं मतलब यह कि घर की बात घर में रहेगी उनको तो नहीं मालूम ना उनको नहीं मालूम लेकिन मुझे तो मालूम है और मेरे जीते जी ऐसा हर्गिस नहीं हो सकता तुम दोनों अपनी मन सूरत लेकर यहां से फॉरण चले जाओ वरना मुझे वही करना पड़ेगा जो कि बाप बढ़ाना भाईया सबसे बड़ा रुपया वाह इसको भाई थीजा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन लगता इसकी मजर भी जाएदाद पर है और सारी जाएदाद अकेले ही हड़ब कर जाना चाहता है और थबड़ वो थबड़ मुझे आज भी यादा है औ और हमेशा याद रहेंगा और उसी थबड़ का जवाब देने के लिए मैंने तुझे आज तक जिन्दा रखा है और उसका जवाब होगा कहर सिंग के सार जीमा की शादी कि यह सोच रही हूँ ऐसी कुछ बात कहती रहा कि दीतली आजितली माणने जो बात कही थी वो तो मैंने रात को ये देख ली अच्छे ये तो बताइए ये गोली-बोली चलाना कहां से सीखा बस ऐसे ही तो बस ऐसे ही मुझे भी सिखा दो तुम क्या करोंगी सीख कर तुम्हारा साथ दोंगी ओस्या ताकि अगली बार जब डाक लोग अपनी पॉज लेकर आए पुम्हाराए जाओजबर पुम्हारा, औो klο तुम्हारा और अग्जाउ ! अग्जाउ !! अग्जाउ ! झाह६झ !! प्छ। आपटे लुटे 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 लुट झाल, ब जूफ़ घुड़ा गज़ा लुड़ा गज ऐसाहिए। झाल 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 तुन्हें इस वक्त यह नहीं आना चीए दसीमा अपने कमरे में वापस जाओ सुना नहीं तुमने मेरा आना इतना बुरा लगा तो फिर मुझे बचाया क्यों था मर जाने दे थे मुझे यह बात नहीं है सीमा इतनी रादगे तुम्हें या किसी ने देख लिया तो क्या सोचे अब चाहे कोई कुछ भी सूचे मुझे किसी की परवा नहीं मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि मैं तुम्हार दिना नहीं रह सकती तुम्ने मुझे मैज जीवन दिया है और अब इस जीवन पर अधिकार भी तुम्हारा ही है मेरी गुजरिवी जिन्दगी में कई डाग है मैं नहीं चाहता कि तो तुम्हारी इन पातों से ते मैं चाहता था कि मेरा राज राजी रहे अगर अब तुमने मुझे मजबूर कर दिया है तो सुना मेरा भी एक घर था राधा जी यह थाली लेजा और एगलास पानी लेया लेजिये लो मा दवाई पीले अरे मा आप दवाई की कोई ज़रूरत नहीं मा इसी खवबर लाया हूँ के सुनते ही सारी बिमारिया भाग जाएंगी क्या? पहले मुझ खोलो लड्डुखा लेकिन बात क्या यह था पता? खोलो लड्डुखा बात में बताऊंगा ना यह ले तू भी खाप वरना बात सुनते ही तू भाग जाएगी और यह बचारा लड्डु यह कहीं रह जाएगा मा, के धारी लाल जी ने अपनी अंजु की शादी के लिए हा कर दी है तू बहुत अच्छा हो बेटा तू बस जाकर गाउं को शादी का नियोता देया बाकी सब मैं देख लूँगा हाँ हाँ, सारे गाउं को नियोता दे दूँगी लेकिन सबसे पहले अंजु के हाथ से शंकर जी के मंदिर में प्रशाद चडवा होंगी मैंने मननत मानी थी ठीक है मा, कल सुबा तू अंजु को राधा के साथ मंदिर बेजकर प्रशाद चडवा देना और हाँ, मेरी तरफ से भी एक एलो का प्रशाद अब छुपने और शर्माने से काम नहीं चलेगा सबसे पहले तू अपने इस भाई को हुकम दे कि तुझे क्या क्या चाहिए इस खुशी के मौके पर तू चांद और सितारे भी भांगीगी न वो भी लाके तेरी जोली में डाल दूँगा मैं अपनी अन्जी को आपनी हातों से सजाँगा उच सजाँगा तुझे वहना ओ वहना ओ मेरे चारी वहना तुझको पहना ओ चांद तारों का गेना वहना ओ वहना ओ मेरे चारी वहना तुझको पहना ओ चांद तारों का गेना वहना ओ वहना ओ मेरे चारी वहना क्वारी शीरी कहना तेरा प्यार माँदू अँना फाक कोई जहना पिका वो दूंगा माते पेजो सुरजी सा चमके संदा के हाले जेते वाली तेरी दमके देखेंगे दुनिया वाले होकर है राम से छादी रखाऊंगा मैं तेरी इस शान से अंगना में तेरे हो सुख के देरे तुष चाहे मुजी को पढ़े जितना सहेन्ा मैया वह भई आ हो पारी तेरी देना तेरा प्यार में लाता कोई देना वहन वहनं वहनंः वह पेहनंः पुछेंगा एल्वूज करिप बायव जानी आफिंटी एनल्वेश्ट इनल्वाइश्ट। जिसको मिला हो एक तरा जाज जब आई उसने तो दालत जैसे दुनिया की साई जब भाईया काँच जब पहना के तरह हो जब भाईया काँच जब पहना के तरह हो पहना के क्युए जमानी का गए हो तु मेरे पीरन है मेरा जीवाणा तुझको कर सम्हे यूँ ने असके रहना बहना ओ बहना ओ मेरी प्यारी बहना तुझको बहनाओ चांजतारों का गहना बहना ओ भाईया ओ भारी तेरी बहना तेरा प्यार मांग आना मांग कोई गहना बहना ओ बहना ओ मेरी प्यारी बहना भाईय, भाईया, मेरे प्यारे भेर... बेटी इस थेले में शंकर जी का प्रशाद और पुजा के लिए फूल और इसमें तुम दोनों के ले खाना अच्छा ज्यादा दिर मत करो अंधरा होने से पहले आशिरवाद लेकर घर वापस आ जाना हाँ जा अच्छा मा चल जा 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 टृट को सर जाना हो जड़एर वेसले इसलेवाद गज़एर ठका cb2 करता है झाल पाल बाल ऐस से फे जाल नाओ कि यह विचार बहुत भुके लगते हैं तू जाके बादूर को बांदे अच्छा जी के लता से लेको माई आशे कि लुड अज़ाएएज कर दोरा कि मैं लुत है और कर दोरा है किरुम झाफारी किर झाफ ए किर अजए घौ तब किर कर दो किर गजए ञिखटर रार्त झाल जजजजज आजए वार reckless ast वार बुर्ष मैं वार भन्या पर भीजर मैं चैंगा.. चाहा.. खशविंगा.. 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 कि यूआ कि अरी टूआ कि अंद नगीं, यूज हुआती कि अ करुद बत्धने लुदराई, भी रटने लुदिछ अ करुड़ें गजाने लड़ें, लूडराई, एकारई! जुच धुट्ट, रो कि अरुटो चरटाई। बाईशाथ, हमारे साथी हो काफी चोट लगी हुई है इसे अस्पताल पहुचाने में हमारी मदद कीजिए आपकी बड़ी मेरवानी होगी, शाथ दोखी बाईशा मुझे पहले ही बहुत देर होगी है अगर से अस्पताल नहीं पहुचाए गया आपकी बहुत-बहुत मेरवानी है यह थो मेरा फर्ज था चौशन्दी में जाशे यह देखो मा, अंजुगे माथे का टीका, गले का हार, कानों की बालियां और हाथों के कहर, सब ले आया हूँ अच्छे है ना? अच्छे है, बहुत अच्छे है अरे मा भी तुने देखा ही क्या है वै तो अपने अंजु के लिए सारा बाजार खरीब लाया हूँ यह देखो, यह देखो साडिया और यह देखो सब से उपर शादी का लाल जोड़ा अपनी अंजु से पहन के जब दुनन बनेगी न तो चांदी शर्मा जाएगा तो ठीक कहता है आज मेरा जदम सफ़ड हो गया लेकिन बैटे अंजु अभी तक मंदिर से वापिस नहीं आई उसे आ जाना चाहिए था न आती होगी मा आ गई चैसे पोड़ा अचप मुआ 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 औाउक एप एपके लखेट clearly ड कर कर कम शोचर एड़ कर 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 को लाद गड़ना कर कर fit थार थफा काथ में अज हो लाओंद श्राइब. घब अ जाँ झालaf प्यजोडित सुचर fils, यूटत। गाँ परोड़िय के घ्यари situación ओया को और्स टाल झाल झाल कि पूस वह समय हर जगाँ मुझे होगी तो किया बेहन का इहाल कैसे हों लिए इस सब्law तरक और यह ढाइस नहीं यह संते कि पूजा करने आ रही आप द्वाद के लिए और एक सास्यमाद देया तु बोल वोता क्यों नहीं जवाब देगा अरे तू क्या जवाब देगा लेकिन एक बात सुन ले तो चुप है मगर तेरा शंकरा कभी चुप नहीं बैठेगा जिन कमीनों ने मेरी बैन को मुझसे चीना है मैं उने कभी जिन्दा नहीं छोड़ूगा उनकी लाशे तेरे कभ़ों विलाकर डाल दूगा वो दुनिया के किसी भी कौन में जाकर चुचाए मगर वो मुझसे नहीं बात सकते मेरी बैन को तुक्टी बचा नहीं सका लेकिन कम स इतना तो बता दे कि मैं इसे लेकर अपनी मा के पास कैसे चाओं कैसे चाओं आजू बेटी आजू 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 टीकावो दूंग टीकावो दूंगा माते पेजो सुरजी सा चम के सुरजी सा चम के चंदा के हाले जैसी वाली तेरी दम के देखेंगे दुनिया वाले होकर हैरान से शादी रचाओंगा मैं तेरी इस शान से अंगना में तेरे हो सुख के देरे दुख चाहे मुझे को पड़े जितना से ना बहना ओ पहना ओ मेरे प्यारी बहना तुझको पहना चांज तारों का गेना भाईया भाईया हारी तेरी बहना तेरा प्यार मांगो ना मांगो कोई गेरा तेरा प्यार मांगो ना मांगो कोई गेरा ताथा ताथा यह जील के किनारे बेहोश पड़ी थी बगर अब ठीक है राधा राधा यह सब कैसे हुआ बाबजी तो चाहरा अड़ी थे अज़ा ज़ी प्रफिदा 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 फ्रफिदा रब बारां का अधकिन ढारां आग जारां करते तूमा कि इचा आए विल्टी अए जरे अजाव जाता आए नहां पर जाऊंगे शींजे कि करत दो कर दोच अजारां यहां यहां आप लिटारां चारां कि एंग लुट। करिया करिसे पर नigning कर दो ignore कि पल भर को कि दौर पर इंज मों अ रुरम झाल कि दौर कङ्त बहन निस घ्ज भंज कि लुन्ट कर दौर **** याद है न मेने तुझसे क्या कहा था इन तीन कुटों को तो में तेरे पास ले आया हूं लेकिन मेरी कसम अभी पूरी नहीं हुई जब तक मैं वो चौथी लाश तेरे कदमों में लाकर नहीं डाल देता तब तक मेरी बेहन की आत्मा को शांती में मिलेगी और उस दिन से मुझे अपने आखरे दुश्मन की तलाश है जब तक उसे मौत की नीम नहीं सुना देता मेरा बदला पुरा नहीं होगा इसलिए मैंने तुम से कहा था कि मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ मेरा रास्ता अलग है मेरी बंजिल अलग है मेरा ख्याल अपने दिल से निकाल दो सीमा मेरे दिल में तुम्हारा ख्याल नहीं तुम हो पहले मैं तुम्हें सिर्फ प्यार करती थी लेकिन तुम्हारी कहानी सुनने के बाद मेरी नज़र में तुम्हारी इज़त और भी बढ़ गए है आचे से ये लडाई तुम्हारीं अकेले की नहीं था? यह नहीं होसकता, मैं कोल नहीं हो मुजरिन हूं. पुलीस को मेरी तलाश है मेरा जो अंजाम होना यह हो का लेकिन नो तुम्हारी संदगी बरबाद नहीं होने दूला. तुम्हारी दीह हुई जिन्दीगी सुबह बात करनेंगी अब तुम ऐसा करो, जा कर सोजा ठीक है? ओकी सीमा, कर रात मेरे बारे में सब कुछ जान लेने के बाद भी तुमने अपना पैसला नहीं बदला मैं नहीं चाहता कि मेरे वज़ा से तुम्हारी सिंदकी बर्बात हो इसलिए चाहरा हो, वो सके तुम आफ कर देना शंक्रा नारा नाजा नाजारे नाजा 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 नाजारे नाजा अपना बनागे सपना दिखागे अपना दिखागे अपना बनागे अपना बनागे अपना बनागे सपना दिखागे अपना बनागे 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 ने हैर मोर हाई नगर से तुछ को सदाए दिये हर मोर हर दगर से तुछ को सदाएगी मुझे को गवा की कैसी तूने सदाएगी हर तेरे बैए जीवर चल्दी उन्ही चिछारे अपना दिनाजी सपना दिनाजी दिन में समा के उचल दिया कर दोल अ कर दोला बाहर बाहर दोलाँ बाहर बाहर दो तुछ कर दोला दोलाँ अश्को का वास्ता है ओ मेरे प्यार आजा अश्को का वास्ता है ओ मेरे प्यार आजा अगर बेचेन से लिवाने लेकर खराज आजा देवापा ना पजा विल्वां मेरे दिनारे कर दो अपना बना के सपना दिखा के दिन में समा के क्यों चल दिया ना जारे ना जा तना जाजाओ सपना जाजा चाजा जाजाओ तना जाजाओ विल्ष ऑम अजए झाल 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 सिमा सिमा तुछी वो कहा है कहा है वो बोलती चुने ही मा चले तो नहीं गए अब चुप क्यों है मा तू नहीं चुप नहीं वह यहीं है फिर मेरे पास क्यों नहीं है मेरे सामने क्यों नहीं है उन्हें बुलाओ माँ उन्हें बुलाओ अच्छा बुलादी मुझे पूरा बिश्वास था तो मुझे छोड़कर कभी नहीं जा सकते मुझे अपने प्यार पर भरोसा है तेरी मा के आशिरवाद पर भरोसा है उसी देवी मा के सामने मेरे तुम्हें हमेशा कि अपना माना है मुझे बचन दो तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगे कभी नहीं जाओगे मैं तुम्हारे दिना जिन्दा नहीं रह सकती जिन्दा नहीं रह सकती जानी मा आप और इस वक्त पुजारी जी आज मैं बड़ी दोविधाना हूँ मैं आपके मन की हालत को समझता हूँ आज दिन में जो कुछ हुआ उसी के कारण आप परिशान है हाँ आपने ठेक ही समझा अब आप यह बताईए मैं क्या करूँ करने वाले हम और आप तौन होते हैं करने वाली तो यह मा है जिसके इच्छा के आगे किसी का बस नहीं चलता और फिर शंक्रा तो नेक लड़का है वह तो ठीक है पुजारी जी मैं भी जानती हूँ कि वह नेक है लेकिन ऐसी और भी बहुत सी बाते हैं जिने आप नहीं जानती है लेकिन ये तो सब जानती है इससे कुछ नहीं चुपा है इसलिए जो कुछ भी हुआ उसे इस मा का आशिरवात समझ कर स्विकार नहीं उचित है आप है वकील सहब मिस्टर लीला राम चंदानी सीमा की पिता जी तमाम जमीन और जाइदाद की वसीयत इनके पास लिखकर छोड़ गए थी क्योंकि आप सब इस तरिवार का एक हिस्सा है इसलिए हम जरूरी समझते हैं कि वसीयत में लिखी हुई बाते हैं आप सब भी जानने हैं वकील सहब इसमें दो खास बाते हैं पहली बात ये कि इस वसीयत के मताबिक सीमा के बालिक होने पर यानि उसके 18 साल के पूरे हो जाने पर इस सारी जमीन जाइदाद की मालिक वो और दूसरी बात ये कि ये जाइदाद सीमा को उसकी शादी हो जाने के बात ही मिलेगी का अठार्वा जन्द दिन जूरे सिवा की शादी का फैसला तो पहले आपको सुनाईव थेख अब हमने दिन भी त्यकर लिया है कि शादी की तयारिया शुरू औरभा इन जानाना मेरी मिलाते, मिलाके मेरी अख्छी यह सिनिंदिदू चुडाके तुम्हे मेरी पस्भा, मेरी पस्भा महेर अख्छी आम जाय मेरे बसा के भी जानाना मेरे ने मिलाके मेरी उखियों के मिंधियों चुराके चुराके तुम ही मेरी कसम मेरी कसम कैसे जाओंगा ता मन छुडाके मुझे न पाओंगा तुझे को बोलाके मैं न तोड़ूंगा बंदन वफा के सकूंगा जग से चुपा के चुपा के तुझे दिल में मैं अपने चुलाके मुझे तेरी कसम तेरी कसम तुम ही मेरी कसम मेरी कसम तुम ही मेरी कुपा के तुम तुम ही मेरी क्छॉणा तुम तुम ही मेरी कसम कैसा बन दले अपना तुम्हारा आखे मेरी अपना तुम्हारा सारी जुनिया से मैं धन्चुराखे चले आंगे छुपके छुपाखे छुपाखे जरारी को सुपाखे बुला के तुम्हे मेरी पसं मेरी पसं तुम्हे मेरी पसं मुझे तेरी कसं मेरी पसं मुझे तुम्हे मेरी पसं बस यही एक सपना हुनू मैं, देरे संसं जियू मैं मरूं मैं घूटे ना सपने जिया के, जिया के रहू दिल में, मैं अपने दिया के, दिया के तुम ले मेरे कसम, मेरे कसम वहां मैं रख लू समा के, समा के तुझे रख दूगा, जग से चुपा के, चुपा के तुझे रिल में, मैं अपने चुडा के, चुडा के मुझे तेरे कसम, तेरे कसम जाना ना में मिलाके मेरी अख्यों से निंदिया चुडाके चुडाके तुम हे मेरी कसम मेरी कसम मुझे तेरी कसम तेरी कसम अरे यहां काली आई तुम मुझे नास्थिक हो क्या ने ने बगवान पर पूरा विश्वास है तो फिर यह भी विश्वास कर लो कि इस पवित्र स्थान पर आने वाला कोई भी खाली हाथ नहीं लौटता भूले नाथ हरे की मनोकामना पूरी करते हैं तुम्हारी भी कोई मनोकामना है क्या तुम्हारी नहीं है क्या है तो फिर चलो मंग लेते हैं दोनों है भोलेनाद जिस तरह तुने इस जनमें शंकर को सीमा से और सीमा को शंकर से मिलाया है उसी तरह हर जनमें मिलाते रहना हर जनमें मिलाते रहना कौन हो तुम मैं कौन हूँ तुम कौन हो सिर्फ बाते हैं पातों का क्या सचाई तो यह है कि मैं कोई नहीं तुम कोई नहीं सब छालावा है कहते हैं ज्यानी कि यह दुनिया है सब धोका है जोगे के बच्चे सीधी तरह बता कि तु कौन है और यहां क्या कर रहा है कम दिखाई देता हो तो यह चश्मा पहन कर देखो कि मैं कौन हूँ मैं हूँ फकीर सादू स्वामी हूँ तार तार जी महराज लेकिन बालक तुम कौन हो हम टाकू है ओ यानि के सादू और शैतान मुझे तो पागल लगता है पागल नहीं ना टक कर रहा है मुझे तो कोई पुलिस का आदमी लिख रहा है यहां जासु लिकर रहा है तो फिर शर्दार के बास दिखरते हैं वही क्रेंगा इसका पैस्ता चलिगव बिल्कुल गलत यह पुलिस का अदमी कैसे हो सकता है इसके पास पिसतौल नहीं कोई पूछ लिजी है को बन्तूफ कर DR. इस सहन हो सकता है कॉछष लिजी इस पताया लाज पूछ यहां पूछ पूछ त ले खुल गया मूँ अब बोल कौन है तू बताता हूं बताता हूं पहले थोड़ा पानी तो पीलू पानी है पानी है मेरा नाम है पोपट लाल पटेहाल जिंदगी से तंग आकर मरने की कोशिश कर रहा था डाकू जी क्या का तुम्हें डाकू जी एक बार फेसे को डाकू जी अब बोल क्या कोशिश कर रहा था जीवन से तंग आकर मरने के कोशिशंग डाकू जी कि सबकुछ करके देख लिया लेकिन किसे शादी नहीं देती एैं अग कोजी सबसे पहले पानी में डूब कर मनने की कोशिश की लेकिन पानी इतना थन्डा था कि मनने से जादा जम जाने का डरता इसलिए उसके बाद रेल के नीचे कट्ले की कोशिश की तो फिर क्या हुआ आठ घंटे रेल गाड़ी का इंतजार करते करते नीम्द आ गई लेकिन रेल गाड़ी नहीं आए फिर सोचा पहाड़ी से कूट कर जान दे दू लेकिन ना को जी इन पहाड़ों का भी क्या वरोजा कि हाथ पर टूटकर रह जाए और नहीं मरा तो क्या होगा अब यह सोच ही रहा था जा कि आपके करमचारी उठा कर मुझे आपके पास ले आए मिरी तो किसमत कुल गई दाकू जी आपका बहुत नाम सुना है सुना है कि आपकी गोली से आज सक कोई नहीं बचा अपली बंदू की गोली सीने के पार उतार दो नस्वारू जी सदार वो कौन सी कावत है जिसमें लंबे लंबे हाथ होते हैं ग्यानी से ग्यानी मिले करकर लंबे हाथ गलत बिलकुल गलत पागल से पागल मिले करकर लंबे हाथ नस्वारू जी मैं तो समझता था कि इस दुनिया में सबसे बड़ा पागल मैं ही हूँ लेकिन ये सुसरा तो अपना भी बाप निकला सला डाको जी, क्यों कीमती वक्त बाबाद कर रहे है इससे बाता तो बादमी हो सकती है ने, ये तो आपके घरका आदमी है मार देंगे, मार देंगे, मार देंगे, तुझे जरूर मार देंगे लेकिन एक बात तो हम पूछना भूली गए, तो मरना क्यों चाहता है छोड़िये डाको जी, बड़ी ट्रैजेडी है, लंबी स्टोरी है, लव स्टोरी, प्रेम कहानी, ट्राइंगल जा जा, त्रिकॉन, हेरो, हेरोईन, एंड विलन अब है हिंदी में बॉल, हिंदी में बॉल तो ये एक लड़का है, हेरो, यानि के मैं तू, ये एक लड़की है, लड़की, नीचे, नीचे, ये लड़की चली, ये लड़का चला, दोनों एक जगा आकर मिले, लड़के में लड़की को देखा, लड़की में लड़के को देखा, आखे चार हुए, दोनों को एक दूसरे के साथ प्यार हो गया, प्यार यानि के लब आधा दोनोंने गाने गाए जीने मरने की कसमें खाई सुक दुख के सपने देखें लेकर खुद्रत को कुछ और ही मनजूर था मिलन के ऐसे मदुर्शनों में आचानक एक तीसरा आदमी इन दोनों के बीट में घुज गया पिलन यानि के गुंडा गुंडा यह तो तुम्हारा भी बाप था उसने इन दोनों को हलक हलक कर दिया लड़का मिलने के लिए तड़ा कुंडे का साथ दिया इन दोनों के बीच में लंबी चोड़ी दीवार करी कर दी दोनों एक दूसरे के साथ मिलने के लिए तड़ पूटे दिवार से साथ टक्रा टक्रा कर लड़के के कपने तार तार हो गए ज्युसके बाग साथ एक रास्ता पचा है हां कौन सा अबुटोगी अरि धाने में जाता जीने वाला जी नहीं सकता और मरने वाला मर नहीं सकता ले जाना इसको चलो दाकु जी मेरी बातों से नहीं दाकु जी दाकु जी दाकु जी सत्या लासो तेरा तुझे कीडे बढ़े वो भी लंबे लंबे दाकु जी दाकु जी कहते कहते मेरा मूँ थंके कहानी सुनाते सुनाते मेरी सांस उगड़ गई मगर साला तू नहीं सुतरा डाकू का डाकू ही रहा हराम कि अधिवान जी आप और यहां यहां पर क्या कर रहे हो और यह हुल्या क्या बना रखा है मैं सचमुर दिवान जी नहीं हूं तो कौन आ बताता हूं प्रूने! प्रोने! अपू झातो! तिए झातो... तो समझ गया ना? मैं सब समझ गया बापू, आप शेंता ना करो अपना ध्यान रखना मैं चलू? खायर रखना जा जा चलू देखते हैं आप उत्पूर्ट आप है आप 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 मक्मूल कि अभी यहां से गया है पता नहीं आपको जुरूर बता सकता हूं कि यहां जितने भी काम करने वाले लोग आते हैं सब उस सामने वाले गाउं के रहने वाले हैं ये का रहले हैं ऑट हाताईश कि अ कुछ अ राले हैं मेघां। है आई कि आई कि आई कि एट मेरे कि एग एग कि एग मगबॉल जी साब? कौन था व आद्मी? करहों additions ? कौन था व आद्मी?. मुझे नहीं मानूँ. बता, कौन था व आद्मी? कून था ? जब अद्मी! वदनी? मखबूल! मखबूल! म... मखबूल... क... क... कर... कर... मुझा... मुझा... अरे! मुझा.. मुझा कर दो... मुझा कर दो दो दो... कि लिए अब लेकिन किसे उसी ने जिससे थोड़ी देर पहले कहर सिंग मिलने आया था कहर सी वो डाकूव यह क्या कहर हो तो मैं ठीकी कह रहा हूं रानी आमा कोई ना कोई तो जरूर है इस हवेली में जिसका केहर सिंग के साथ संबंद है काश मुझे उसका नाम बता देता मकबूल काश तो मुझे उस आदमें का नाम भी बता देता शंकर यह सब क्या हो रहा है मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है मकबूल की मौत का मुझे बहुत अथसूस है लेकिन मरने से पहले हुए मुझे बहुत बड़ा एसान कर गया एसान आसिमा उसने मुझे उस शैतान का नाम बता दिया जिसकी मुझे कब से तलाश थे कौन है वो कहर से जो तुम्हारा दुश्मन है और मेरा भी अच्छा हुआ तुम्हारे प्यानी मुझे यह रोक लिया नहीं तो आज भी भठकता रहता अब तो शादी की तैयारिया भी शुरू हो तुकिये है सारा खेल भी करता नजरा रहा है जी अब क्या होगा भई होगा मुझे जी जो पहले एक बार हो चुका है मैं नहीं चाहता था कि खोन खराबा हो लिकनी यह कंबक्त बुढ़िया साली ऐसे नहीं मानने वाली है मुझे जी कहर सिंग को खबर विजवादों की वो तैयार है मैं शादी के मंड़क को संशांद बना दूंगा अंचीनीनल जीन साथियं आप चाहते हैं क्योंकि अब सब चक्कर समझ में आ गया है वह खबर लाया हूं जिसे पर्कर आप भी चक्कर खाजाएंगे गी अब आएगा ओंप पहार के नीचे जी मैं इंस्पेक्टर खान, माफ कीजिगा मुझे यहां इस तरह आना पड़ा लेकिन डूटी इस डूटी, यह रहा शंकरा की गिरफतारी का वारंट दो हिए, चाहर शंकरा के लिए वारंट? आपको गल्त फही हो इंस्पेक्टर यह तो बड़े आदमी है, और इनका वारंट यह कैसे हो सकता है, मुझे लिए और कुछ बोलने की ज़रुरत नहीं है इंस्पेक्टर चलिए इंस्पेक्टर खान आपके साथ इंस्पेक्टर चंदरकान नहीं आए चंदरकान दरसल बात यह है कि चंदरकान जी एक केस के सिलसले में दो तीन दिन के लिए बाहर गये हाओ श्याओ झाल जी एक कि के सिल आए मुझ को बाहर में यूग आए जाए पूग कर शड़ा खान एख झाए जाए!!! श्याओ श्याओ!!! को फिर औार अ जुर्सेल फिरब दो 2 फिर जएर पिर दोह को बुल says अबना फुरेह कर डिंसा तर नहा हुआ लुटेशग्फ में बचया अरुटेशरबणला फुरुटेशग्प फुर्डशना साइब को तुरुटेश्टेश उलाज़ घरोग तुरुट जिर वोगट 되면 झालजगर उलाव फुरुटेशगर प्रुटेशगर फुरुटेशगर इधर उदर क्या देख रहा है इधर वी वही है और उदर वही है अच्छा तो तू है हवेली का नया चौकीदा तकर लेने निकला था वो भी कहर सिंग से किस सोच में पढ़ गया तू क्या समझता ताकर कैयर सिंग के हाथ आसे बच जाएगा अगर नहीं कैसे बचेगा आज तक कोई नहीं बचा जिसे चाहे जहां चाहे जब चाहे जैसे चाहे मात सकता है यफीर नहीं आरा ना कोई बात मरने के बाद आ जाएगा का सम बंदू की अब तो गोली चलाने ही पड़ेगी आसे बाइगा कि बचेड़ ही प्रुदते राएग से बच connection चाहे जिसे धर लिएरी वट्रेशो अगर नहीए प्रवपर कोई़िगर चाल वाल आजए पाल झाल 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 कायर की ओलाद कायर की ओलाद कायर की ओलाद जिसे देखकर शैतान भी काफ उठेगा सामिया आ गया आ गया इतना चिल्ला मत गोली भरने में थोड़ी सी देर क्या हो गई के तो समझा के कैयर सिंग मौत से डर गया कायर सिंग मरने के लिए नहीं आरने के लिए पैदा हुआ कायर सिंग जाओ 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 ज कर ख में खजय थे लोड़ार उडार्ण वाइड़ु जा उड़ार्ण कर लदे प्रिग्द्ट जब तुने अपने तीन साथियों के साथ एक मासून लड़की की इस्सत रूटी थी और उसे मार दिया था मैं उसी मासून का भाई हूँ उसी दिन से मुझे तेरी तलाश थी आज तु मेरे हाथ से नहीं बच सकता वो कांवत कौन यह है जिसमें सिक्का होता है और वो सिक्का सिक्षा किसी कांव आता है खुर मिफफ पर ओग्लों सिक्का नहीं आद्मी खोटा होता है जैसे कि है कि आध मारत साल से मुझे मारने आया था और खुद अपनी मौत बन गया साला अस्वारू जरा निकाल तर अस्वार इसका फैसला कर देते हैं बहुत फड़ पड़ा यह लो सर्दार ठीक आ गई तो ठीक बढ़ना कसम बंदूग के आ गई तो ठीक बढ़ना कसम बंदूग के अजिए यह तो शला बड़ा किसमत वाला अब तो इसे नहीं मार सकते हमारे असुरू के खिलाप है वह कहावत कौन सी जिसमें प्रान और वचन आते जाते हैं अहां भी जर्दा प्रान जाए पर वचन ना जाएं गलत फिलकुल गलत वचन भी नहीं जाएगा प्रान भी जाएंगे लेकिन फिर कभी पंकर उसाल एक तैखाने में चौड़ जाल एक सवार है लगता है इसके किस्मत में हमारा प्राइद देखना लिखा है कि अधाइँ दिवान जी आप यह दीवान जी और नहीं भी नहीं भी है फिर भी दीवान जी है कि अलगकर हमने सोचा अभी तुमने कुछ बता है नहीं तुछ क्या नहीं यह तो अच्छा होगा इसलिए नस्वारू इसलिए तो मैं तुछ से बहुत प्यार करता हूं तुछ से एक गाय लेनी है उकम करो जर्दार नस्वारू तू तो जानता है हमारी शादी की तारीख नजदीक आ रहे हैं तो ठीक है पर एक बात बताना स्वारू हम इन कपड़ों में शादी करते हुए अच्छी लगेंगे नहीं नहीं इसलिए हमने सोचा है कि हम यह भारी भारी कपड़े यह बंदूक अकैती कटल सब छोड़ देंगे और हम यह लंबे-लंबे जूओं वाले बाल भी कटवा कितने अच्छे कपड़े दिया ह में ठ़ल अच्छे कपड़े की तरह रहें हम सब छोड़न है नस्वारू सब सब्सक्राइब में यह थरे एक बात की चिंदा हमें बहुत घ्रमल ते रविज़ार कि शिंता धरिक बात की चिंदा तेरी नस्वार है ना यह हमसे नहीं छूटेगी पुरी आदत लगा दिया तुने तेरी नस्वार देखते ही हमारा खूलने लगता है लेकिन बहुत सोच विचार के बार है हमने इसको भी छोड़ने का एक रास्ता धूंड ही दिया है नस्वार हो कहावत क्या है जिसमें बासूरी बचती है नहीं गलत फिल्कुल गलत ना रहेगा नस्वार हम ठेक क्या रहें नस्वारो निकाल डिपिया आज आफ़ी बार तेरे सामने सुग लें चल्षाव्था नहीं सब्सक्राइब सब कुछ आज होता है। वो कहावत क्या है जिसमें सब कुछ आज ही होता है। मुझे कुछ नहीं मालूँ सब कहावत बुरू गया। अपनी मारी आई तो सब कुछ मुरिया, अच्छा है, लेकिन, मुझे याद, सुन्वे, जो कल करें सो आज कर, जो आज करें सो अब, रख डिपिया यहां, और खड़ा हो जाव वहां, नहीं जुदा, जल, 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 नहीं, जुदा, नहीं, जुदा, नहीं, जुदा, नहीं, आगई तो ठीक, परना कसम बंदू के, जाने आएगी, नहीं लेगी, यह मैं सुदान, नकली है, होने दे, मगर गोली तो असली है, आगई तो ठीक, परना कसम बंदू के, हुआ है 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 मंगलू जी सरदर अच्छा सा गड़्धा खोद के दफन कर देना साले को तिपिया के साथ पड़ी का अवते सुनाता था मेंड़क कहीं का हाँ लृषपे साथ कर दोत मेंड़क अवीन का अव एंवार को सुना जा जला के से अवे का अवे बाक मेंड़क भी है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है इसी मुबारक कैसी बढ़ाईered तुम कौनों भाई देखने रहा हमारा उर्गा तक रंगीन है तो हमसे इतनी लाकर में बारा पुटे अरे लगनाउ से चल कर आ रहे हैं दोपा चैन की सास लेने दे यह तो सास लेने के लिए भार पूरा मेदार पड़ा है यह हमारे सर पे खड़ी है मैं खले ले हूं ख़ाओं यकिन नी आता तो मैं फोल के दिखाओं और तुझे शरम आ रही है न बुटे तो दूलन की तरह शरम आ रही है कोई बात नहीं मैं खुदी खोले देता आ तो अभी निकालता हूँ तेरी रंगीन मिजाती अरे दो समर हुआ और सखिन हुआ अच्छी जी बकवास बंद किजिए और सिधा पुलिस के हवाले कर दीजिए इसे पुलिस के हवाले मत किजिए दिवान जी यहां के पुलिस किसी काम की नहीं है शंकर तुबहे तो पुलिस केरिफ़तार करके ले गई थी घर की पुलिस सीमा जैसे ले गई थी वैसे छोड़ दिया मैं समझी नहीं समझाने के लिए इस हवेली में दिवान जी जो है क्यों दिवान जी इसे समझाई यहां लेकर लेकर तो आक ऐसे गए लगता है आपको मेरे आने से खुशी नहीं हुए आपको तो खुश होना चाहिए क्यों नहीं क्यों वेता हम वाकर खुश हैं बहुत खुश हैं बहुत खुशी होई तो फिर उठकर गले भी लिए यह कैशी बात ही करे हो तुम तुम्हें मालूम नहीं देवां झीठी खड़े नहीं होसकते हम्हें कितने इलाज कराई डॉक्टर रेध थकीम सब गौशिच करके हाथ देखों अगर आप जज़गे तो क्या में एक ओशूड़ी कोशिच करके देखो वो क्या है किनकी तामो के लिए मुझे अचानक ही दो आइंगे क्या बात कर तो बैठा मैं सच खड़ा हो सकता हूं घड़े क्या दिवान जी आप तो भागे लगेंगे कि कि अच्छ अच्छ आप कि अच्छ आप कि अच्छ कि कि अच्छ कि अच्छ पर लान लाए तुम्हारा बाप इंस्पेक्टर चंदरकान कि अच्छ कि अच्छ दिन राजा सापका खून हुआ उसी दिन मुझे शक हो गया था यह काम अकेले कह सिंग का नहीं है इसके पीचे जरूर के बड़ी साजिश है लेकर मैं यह कभी नहीं सोच सकता था कि दिवान जी के रूप में यह शैतार अपने बेटे कहर से और आपके इंगदारों के साथ मिलकर इतना बड़ा खेल खेल लेका जंदकान जी आप क्या कहा है मेरी जुक्कु समर में निहारा यह ठीक कह रहे है रानिमा इस आदमे ने अपने भाई के हम शकल होने का फायदा उठाया और हम सबको अंदेरे में रखा आपके असली दिवान जी तो वो है पांजी आपकी यह हालत यह आपनी कौन है यह नाला एक मेरा छोटा भाई है रानिमा क्या इसके सुरत मुझसे जरूर मिलती है लेकिन दिलका एक काला और दोखे बाज आदमी है सालों से इसके नजर इस हविले के दौलत पर थी जिसको आसिल करने के लिए उसमें अपने बेटे कैंसी के साथ यह पूरा जाल विछाया है जिसमें यह मुंशी और आपकी बहन के बच्चे विशामी लहरा नहीं मांगा मेरी घर में इतना बड़ा मुझसे धोका होता रहा अज मुझे पता भी नहीं चला जन्दगाम जी इन सबको मेरी नर्वा से दूर कर दीजें मैं इनकी सूरत भी नहीं देखना चाहती लेगे इन सबको यहां से ले तो जाओंगा लेकिन अभी नहीं इनके साथ साथ मुझे एक और आदमी चाहिए जिसका नाम है कहर से जो आज तक सीमा के साथ शादी करने के सफने देख रहा है आज सीमा का चनमनी में और आपके इच्छा थी झायकर देजिक सीमा के शादी हो आप शादी के तडियारे कीजिए कहर से ज़रूर आएगा मैं भी यह चाहता हूँ रानीमा क्योंकि इसने मुझसे कहा था ये स्मा की शादी कहर सी से कritis तरके दिखाईगा मेरी नजरों के सामने इसलिए उसे मुझे आगते जिंड़ा रखता लेकिन आज उसे पता चलेगा जीत हमें साथ स्चाई के होती है स्मा के शादी होगी आज ही होगी वो भी शंकर के साथ होगी और तेरी नजरों के सामने होगी क् ब Κरता कि बचल बचलत अ कुः कर रॉप्र No कर पत का भी बचॉपल पok Almost हुआं आजदिया णित्तुक faj करने साथ हो भॉआए इसिए पाख आप très पाम एक उपक्षर पं debts बेटा आपो मैं आगया आगया मैं अले पागल होगा है यह दिया रचाय जाला है इन अक्कल के दुश्वलों को यह नहीं मालूम कि इस बंदब के निचे बैठने का अधिकार सिर्फ एक इंसान को है चेहर सिंग को सिर्फ चेहर सिंग को आपने वो त्रावत तुने होगी जिसकी लाठी उसी की भैश्वास मैं जानता था कि कहर सिंग होते हुए यह सामी कभी नहीं हो सकती है मैं जानता था दूर धनलों आएगा आखिर तुमेता किसका है आँ बापू मैं तो पैदा ही तेरा नाम रोशन करने के लिए हुआ हूँ और वो तभी होगा जब मैं इन सानों का नाम अनिशान हूँ विटा सुना पाई लागू सासुमाँ क्यों तेखाने से भाग कर ब्यार रचाया जा रहा है लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ यह कहना पड़ता है कि इस जिंदगी में तेरा ब्या नहीं हो सकते हैं पूछ क्यों कि जब जिंदगी ही नहीं रहेगी तो ब्या कहां से होगा यो पंड़त कर्शोड़ रचार ब्हाँ कर्शोड़ रार कि बड़र कि जिए आगे खुछ फ्सके तारी में तखक तोफ तुछ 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 पयारा कि ये रिर्ञड़ झालगति बारे बारे वर खाफ़ार, वर फजदार वितला फ्सके तार्ड़ारे फिर फुछ ची हम आरे पारे घ्माने झालभ़ औरे खो फुछ दो दो मुझारे टूए इं ओपने यह से लुड़ दो जो लुड़ाद हैं एड़ा ओर दो मन मेंग जवार भुड़ारा ओर लुड़ारा अज़ारार चाहिंग एड़ार। फजया फजर छो फट टौट लूक को खाज़ गजा हुआ टॉड़ काओ छुड़ खाज वी जुड़ खाजग लुड़ कि रुड़ गूष खाज़ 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 कि अगर तुम्हारा चोर मामा कहीं पर मुझा है तो उसको मादना दोसों लेकिन गिनना सिरफ बीस तो हो जाते हैं शुरू है कि अगर कर दो हो जाते हैं थाथ आपिए फ्सक्राव जाते हैं तुरूर्फ जाए जाए तुरूर्फ जाए तुरूर्फ टुरूर्फ ऑट प्रविजेस खज़ जज़ झाला ह। ऐस दुआ है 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 एज एजसाओ नगया है पुआ ओया है हैै एजसाओक बड़ चुआ ङ्जसाँ लग्खका इप पहा है लाक बासे झाला पुआहिए इस अब बुआ है खुआ है आटां रहुँ सो का दो यह न लुका पर חिर उदिए इसी کیं एर न दोलैंसение झालर्स भाज को न दोब च other लगजान जगा है लग टुछरा रहा है लगान जो यहा है लगे हैं लगजान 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 झाल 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 रग से बसेकर दुआ ये फरों में हर चनम में तुम्हारी वहूं में बस यही एक सपना बुनूं में तेरे संसं जियू मैं मरूँ तेरे संसं जियू में मरूँ झाल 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 आप पुजारी जी है ना? हाँ बेटा मैं ही वह भागहिन पुजारी हूँ जो तुम्हारी शादी के साथ फेरे पूरे नहीं करवा सका था इसका मतलब मैंने जो कुछ देखा वो सपना नहीं था जब तुमने मुझे पहचान लिया तो यह सपना कैसे हो सकता है यह तो प्रभु की लीला थी अगवान ने तुम्हें याद दिलाने के लिए तुम्हारे पिछले जन्म के पिहास को दोराया है और यह सब सीमा की लड़न और सचे प्रेम का फल है जिसने मुझे पाने पिलाया और जो मुझे आं तक लिया ही वो सीमा थी हाँ बेटा, वहीं सीमा है उसने मेरी बहन के घर जन्म लिया और फिर बच्वन में एक दिन मुझे से कहने लगी कि बाबा, मेरा नम सीमा रखना नहीं तो मेरा शंकर मुझे पहचाने का कैसे मैं तो उसी दिन समझ गया था कि हमारे आंगन में तुम्हारे जन्म जन्मांतर का प्यार पल रहा है और मुझे विश्वास हो गया कि तुमने भी कहीं न कहीं दूसरा जन्म ले लिया है तुम जरूर आओगे तुम्हें आना ही होगा तुम दोनों का मिलाब अवश्य होगा लेकि मेरी सीमा है कहाओ तुम्हें देखते ही पैचान लिया था परसों से तुम्हारा ही इंतिजार कर रही थी इसलिए जान बूचकर तुम्हें यहां पकलाई ने पिछली जनम में इसी मंदर में हजवान से मांगा था कि तुम्हें हर जनम में मिलो और मुझे पूरा विश्वास था कि तुम्हें यही मिलोगे विवास अंपन हुआ कि विवास था राह कि तुम्हें अंपन बूचकर था कि विवास ठाओ कि अंपने कि विवास पिर्दकर रहाई कि विवास बद्चकर तुम्हें झाल झाल